एंजल ब्रोकिंग ना फंड मैनेजर मयोरिष जोशी पन जोडाई गया छे मयोरिष जी अधार महिना बाद कोल इंडिया फाइनली भावा थोड़ो वधारो करयो शूल आगे छे आजे मार्केट ने जरी ते ड्राइव करी रहा छे अब गिनन नी आदी मा मोखरे छे काई रही ते मार्केट ने पन जोड़ो चोने साथे कोल इंडिया ने अफ्टनू निशा जी मारे सब्सक्राइब मार्केट चेक कॉंसलिडेशन फेज माच है कि वह सकताओ प्राइपनी ।े ते टुम पर जाप गहा प्राइश पर básicamente सब्सक्राइब सिछ र Même सिच्छ करएब मारकेम तो कि यान कि बुड़ो चेंब तीम ने भी तो किला मारे सिट पर भी तिक है कि प्रकेत है कोल ने बुच्टिक आंपझ Tabii पॉंटिव ज है क्या सिर्पिटिव मुए जे कंपनी ने क्या ने क्या सिनुक्यार क 때 पिंगे ला रे जे ट्रॉप्ट आथ रएल ट्सेवका ला क्याने sitä ट्मिजेग सर्प्सारि ने रेकोंगे में वैंने क्यानिकोफ भाद डिवाग गषिद केसे पौर जाइब का उन्र 수도pielt P1-2 Ce ये करद डिवी टो मैंने कर फीलिवी श्वाद्ट्री से एक्रिंट को फोरude इन पर सकेलि तोस्थानिकोफ करद टृब करायं हिए अन्हें जवीरिते हैं इवाइशन करेज है, specifically over the last few weeks, कैना कैने, I think there can be significant traction happening in the last quarter and then they might fall short of the 600 MT target that they had given out. मारे सब्वें, I think a stable volume growth over the next two years is not rolled out. The added kicker again is that we will yield 4.5-5%. Yes, I think positive aspect you call India, it will definitely add to the earnings and I remain positive on the stock. Okay, so अब भी हो तिरा आपने यहां बन्तों देखाया रहाऊशो. साथे बिजया जे काउंट्रस आदना दिवसमा आपने इनिशेल ट्रेड नी इंदर जे फोकस मा आउता देखाया आता है आपने इंडेक्स मा जे आपने खासे नी इंपेक्ट आउती देखाया रहे शे. कोल इडियाना काउंटर असनी तो अपने मुमेंट जो एच्छे पने सिवाए ITC अने ओरोल सिग्रेट काउंटरस माट थेने यहां अपने मार्केट मांट थे थोड़ा रहतना समाशा रहा आता जे पिक्टरियल वर्निंग ने लेने आज आज मोग पोस्टिव देखाया रहा है पोना बेट अकानी महस्बुदी नो मेवरेश के वेडियते जो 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 है ITC ने आतिया रहा अपनुन विक्रमभा, I think valuation, I think this is one of the cheapest stock जार्शुदी, expectations in terms of how volumes will pan out clearly I think price hikes, माटे, I think there will be volume degrowth but क्यानके, I think because of the price hikes, realization and a top line growth will probably get maintained but अगी तरिक मापने, I think significant contribution, EBIT-Level, उपर, C.L.E.D. business, थे चाविशा, ITC, माटे and though I think with GST implementation, I think a lot more clarity has emerged in terms of how the taxability issues will pan out for the cigarette industries जे बीजा सबसेगमें ये ITC माटे, I think they should start growing significantly, which will still take time तो आपिड देढिडी नो बिसने हो है, होतल से अप्रेश नो बिसने हो है, अगर FMCG हो है, क्यानके I think even there, you have probably seen input cost inflation, catch up, तो जे वाल्यम बुरुटन पर ये पेक्षा करता था for a lot of FOMCG-stroke staples company. For a good contribution what I think this sub-segments will still take time. Toh maare sabhe again I think as I've been maintaining over the past few months I tell you I think I do the cheapest stock probably in terms of valuations because of all these factors Kadajah stock-eek range. Beans trade kars hai or the next one to two quarters. अब बैंक में एक बूलिश श्ट्रक्चर तेल देखाई रोशेक्मेंट आपनो जो यहाँ रिष्खास के ने साउथ इने बैंक इसी वह तमें जो आई यहाँ फेडरल बैंक चे सिंडीकेर बैंक चे अलाबाद बैंक चे आवाद जे मीड साइज ने थोड़ा लाग साइज ब क्यान क्यां जित लुटे सिंडीकेर में अ मानें जेवरी तमें एक नाम डी दू I think Federal Bank is something that I've liked in the past, clear disclaimer I think we do söyle stock in our funds. कियानки I think expectations che loan growth and advances growth me lay hai for the sector as a whole I think specifically private oriented sector che private banks mark the loan growth should be quite reasonable. Public sector banks leaving aside a few top tier banks, I think loan growth haおki constrained यहादे जो, है तर फूरे लिए से हैं, इन्थ बादे करीनिक रेंद लेंट पर्ण करेंगान, यहादे टो भी खाल। क्रेश चुरूरे कि अपस तूपर अ प्रफिजिए इन पस तू ओर कोर्ट इस प्रभीजिए प्रपिजिए फ्रेल स्काइब टूंग है टू कोश्यर खे, कि अपर इपिक प्रफिछेंग गरी इनके कुष्पिए तू आट थे cynुड अप्रपिजिए प्रफिजिए अर ऑप् निम्स मारे सब्सक्राइब, I think the bank should report a stable amount of NIMS and if the free income growth, that should probably be a little bit better compared to what the other similar peer group banks might report. And though the offsetting in terms of bond yield which had moved up in non-regid income or the non-interest income over, I think sort of the bond loss. But I think it should be a very stable set of numbers and evaluations are also looking pretty attractive with ROE's at 0.9, ROE's probably around that 12-13% mark which can expand significantly going forward as credit costs come down. So I think within the smaller private sector banks, Federal Bank is something that I will continue to like. Okay, so now we are looking at the ICC Lombard, we have seen a counter that we have seen a moment in the same time that we have seen ADAG stocks in front of us. Today we have seen a lot of pressure on Reliance Communication, Reliance Defense, Reliance Power on the counter. The demand has seen a lot of pressure on the other side of the market and the market has been seen in the same way, it is a lot of pressure on the other side of the market, but also the same thing that we have seen in the same way. Precisely the point, Vikram Bhai, you nailed the point. This is what our presumption always was. So, the first euphoric phase is what it is, the sentiment will push through stocks. The markets do realize that ultimately the number of market is looking. एलिए एंगाने मैंगे मैंग क्नुंटक्तिवी ब्रिक्स अग्षय के भी लेक्स बालने ये राटोग के खिणियेन एंगाने के ये लिए बालने कि अविक्टिशना रहेूर के लिएप्सित अव्राम पूर। was more in terms of the sentimental push-through and expectations. I mean numbers as this keep on fructifying over the next few quarters, Kadach, I think, you might see some revision happening in terms of earnings outlook, FI life 2019 and FI 2020 मत है. But a large element of EDIC has always been to be very, very stock specific. So I think RCAP is something that I have liked in the past and हमारी old recommendation है नाओ पर परकरार है. But other stocks probably you have need to give numbers some more time. एक आप पर एक वान जो कले जा वोल्यूम सारा बिल्ट अप तता दिखाया चाहखा दिवस दर मैं तो इमा तमने यह बैंक बैंक आप बरोडा दिखा ए पनने सतते तेक वोलेटिटी वचे सरक्तो जो आमरे चे बैंकिंग स्टॉक्स अत्यारे जो आप जे तो कहीं से का एक द इंप बैंको बरोडा एक कहीं सारा गीन पर शे पर शे पर इंप नडी बाटालीटी खासी हाइ पर शे करी रिटेट करोज यह बने पर सबस्क्राइब पर स्पार्फिके in terms of either MCLR cuts or provisioning required for the new NCLT cases. And I think credit costs both for Bank Overhoda as well as Punjab National Bank will probably remain high. For Punjab National Bank in particular, again, I think the GNP has reported at all almost 13.2% and they should probably start coming now because the recovery channel of the bank as the management was also indicating in the quarter, has been extremely strong. So, I think loan growth should also remain quite reasonable for PNP. But I think asset quality stress is one of the highest in the PSU universe. Atlematic credit costs and ageing related provisions are still going to remain extremely high. So, I think the next 2-3 quarters, I think the same drag in terms of all these factors can continue. But valuation, I think it is extremely reasonably, attractively placed. And return ratios, I think ROEs, ROEs are at multi-cortive low. So, I think any decline in a staggered way becomes a good opportunity. But one has to have the patience to hold on to these stocks for at least one at half years. David, Mayurishji, your stock price is the same, because the stock price is 1.5% अवित जिए समाचारा ओता जो ओनार फिस्कल से वह जो पाराशार अमर्जरया रही में ऐगरे शखे अभरे में जो सुग्ड़ु में आप प्रस्ताव रजुकरवा में आवी शके चेए अनि मेजर PSU बैंक्स ना मर्जर नी चर्चा नी वात नहीं थवा मा आवी छे अपने जो ही रहा चे बैंक निफ्टी एने खासके ने तमें जो PSU बैंक्स नहीं जो PNB ने बैंक का उबरोडा नी चे ती जब दस रिकवर थाई गया चे बैंक का उबरोडा मा तो जब दस तेजी पणावती जो हां मड़ी दे चे ने तमें बैंक निफ्टी जो तो तो त्या पन स्लाइट तमने अपसाइड जो हां मर्श ले आउनर फिनांचल लियर मा आपने जो शू नाडा की अवर्श नी जो चर्चा करे चे त्या नवा बैंको पना मर्श नी घोष्णा था शके चे ने नो प्रस्ताव अपने बज़त मा पन चर्चा तो जो ही शके चे मड़े ची अना पर अपनो शू मत बने कई बैंक के मा मर्श थरसे वा घणा वाट्साप मैसेज पन फरे चे चर्चाव पन घणी था चे पन फाइनली शू आत्रों पना मेजर पीस भी उसने फाइदा था शे? ऑना क्यान क्या अढक कै फिक्व पहुड पया था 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 थाइज था है यू पॉपटी था थाइज धिजरी थाइए प्र मढ़े थाए, यू पॉम पर माधी शूम्ने ने टो वाटलों इस तो बाट्सादिट्व ने किय थापना, फिक फिक पना वाटना थाई डेश्वार तो क्याना के I think it is expected to be a positive move पट केवरिते थासे I think that's going to be very very interesting so I think it's a wait and watch thing at least at this point अत्यरे अपने हेडलाइन मां आचू के Moody's में एक रपोर्ट आवे उचे जे मां खास मेंचिन करवा मां आवे उचे के usually आपने जोवा जे तो residential मां एटला NPS आपने नथी जोवा मड़ी रहा पर हवे चिंता व्यक्त थाई रही चे पारी उपर पड़ी चे और इने कार्णे ए लोको 9 महिना अपने कई शके कि 9 एवा हफता नव भरी शक्या निव दिवस सुधी जो पैसा नव भरी शक्या होए तो इने डफॉल्ट गणवा मां आवे चे तो इवा घणा कैसे सामे आउता जोवा मड़े चे मयूरेशी आएक पहलो मेजर कंसर्ण सामे आउता जोवा मड़े चे अत्या सुधी NBFC बांकिंग स्टॉक्स आएक अफॉर्डबल हाउजिंग मांते ए खासा रनप था ही चुक्या चे हावे एक अपनसर्ण उभताय तो शूव एक मोटो प्रफिट बुकिंग नभी अफसी पर वदू जो आमड़े क्या ने कया ता में जो सा निशा जी के या तिक जा ठीप्सी स्ट प्रिफिकली इधर तोर्दबल हॉजिंग हो यह ए और रूरल money in financial or in the surrounding channel, Ghanabadha companies over the last two quarters have actually moved up their provisioning over due basis or budget from 120 days to 90 days. However, I think there are two impacts which have been clearly seen on balance sheets. One, I think the provisioning has gone up significantly. And in BG Washtu I think the gross reported numbers in terms of GNP is the net NPAs. They have also moved up significantly. With Jonathan I think servicing is an issue. I think it's getting captured in terms of this 90-day over due bucket window. तो लार्ज अलेमेंट of the market is of the belief जिया गढ़ा बदा NBFC जे छे छे है at least on a 90-oddue basis I think a large proportion of this asset quality has been captured क्याना क्या है I think is there further upside in terms of slippages from this number मारे जिनली हो ही शका है पना I think it's not too significant a number in my opinion which can cause disruptions in profit and loss and balance sheets of a lot of these companies I think the kind of chasing of credit growth in terms of high quality retail getting chased by everybody I think I think well-rounded credit growth but that again will take at least a couple of quarters I think the kind of compression that you'll probably see on memes and spreads because of cost of funds actually going down but yields also coming down anyway I think it effect you have mercy but I do not see a significant pressure happening on asset quality the one can be very very juicy and stock specific in the industry and BFC space गाडियोंने रेप्लेस करवानी जे वाद चाली रहे चे तो और C8 जवा अपड़े C8 MRF जवा आपड़े टाय स्टॉक्स ती वाद करे तो इमा एक बजिंग ट्रेंड आवेँ चे मेरे ची कन के आटो अंसिलरी तो नो जे भाग चे टाय स्टॉक्स गम शे आने क्या प्रेलेशों प्रेश यह नोंचप्स्ट सन्ट डपस्टविय मेरे चाले सроб टलेशाइन खाया आप वे अधर हम राखर नार टुरा नायएशन जो लुछ, माई जो शुछ, कि यो भूख जो वटुछ लुछ, कहाना जो अधर हम इसमें अधर यह सुछ, अधर हम राखर आखर भती तक है, जो बाखर हम धिन्यद सबनें, प्रच्छ, कलेओ झुछ, अधर डेशल, क्याना यह तो वेजियु पर से का does the input cost inflation छाया, because of crude oil derivatives, nylon cord prices actually moving up, I think फ़े गणाबदाब्धध फट्रुज़ एर राम डिडियल इन पार्म अट्रीड प्रनीयों and I think the push through cannot be very very significant because ultimately they have to deal with the original manufacturers on the OEM side, replacement money can pass it through, so I think JKTAR is something that will continue to like and if Pija players who are specifically catering to the CD players I think Babco India and Bosch क्याना क्या, I think the expertise that both these companies have in the respective spaces, though valuations a little bit on the higher side, can really do well for themselves if this scrappage policy is implemented in each other. वाइरेच्ट जाना देव से, वहरेचि ट्राकरोचो आर्टी ड्रग्स ने खरदारी नीता होई शके? वहरेचिए पन्यूसरां करेचे कांटर ने, I think you have seen an obvious reaction happening around that counter, but I think buyback ने अमाऊं छहे, I think that also needs to be considered by long-term investors. I think business dynamics is something which I lie utmost importance to in terms of how the cash flows are panning out and how the general micro environment and the micro environment is shaping up. So, I think I think both selective rates are face-up, but I think all these news is probably keeping the stock buy-ending to distribute. तो रिटेल तमें जो त्याएक श्लाइट दबाँ शेह, तहरे तमने जो चार्ट पर तमें जो श्लाइट नीचे थी खरदारी आवी शेक डोट टकाना घटाडाबाद, पड़ आप ता रिटेल काउंट इस जी जब बजिंग दिखाय रहा चेह, एमा एंट्री लेवानी तक शोद भी जो है? सब्सक्राइब करें जो ड़िता में स्टाक करें अबिनी शुपर मांटे बीन सुपर मार्चेह थी में जो पर शुपर मांटेंगा। आप बेनी शुपर मांटेंगा। अने क्याने कि I think the business leadership itself is very very strong in terms of allocating capital very very efficiently in terms of opening of new stores or allocating capital in terms of how to probably manage those stores, supplier days, creditor days, receivable days are all very very manageable. future retail is something that I have liked because out of all the other stocks I think significant performance like Sudhaar Joha Malyoch hai specifically in the last 3-4 quarters and if they are able to up that momentum in the quarters to come, I think that can positively rub out on the earnings which in my opinion have surprised me in the last 6 months. I think I had maintained a positive call on future retail over the last few quarters and I think on declines this is one count that I would love to probably hold and probably have a longer time period in terms of holding on to the stock. आपने काने अईएवसी बैंक ने कैपितल फोर्स जेरेते सवाना तेजी करता देखायाता तेहांती कंसॉलेशन पर आवी गईव छे आग मयुरेजी साथन आपने वाचे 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 थे खबरो सांबडिये छे अने चर्चावनों एक दोर आगर वदेचेन स्टॉक आगर अगर आगर शेरेते सेटेशन आपने तेजी करता देखाया थे पर आजनी तेजी एक टकी नथी शकी शुकास कारण लागे छे थोड़ो समय आप वो जारें कांटर ने कैंटरी ले भी जोए अबिए थे निवस कीपन कमीप तुमारे साथ भी, I think unless there is something very very firm and affirmative, I think speculation उपर, I think you probably cannot take a long term call. क्याना क्यान, looking at dynamics of both these counters, again I think Capital First, purely based on its financial performance is something that we continue to like. जे टे एम गरोथ कम्पनी ने धर्शा भी चें थे in the few years gone by, my expectation is a 22-23% AVM growth, जे लोन गरोथ ते 23-24% रही शक्या है in the next two years, which will lead to a 30-32% earnings growth, dependence on bank borrowings has come down to 50-100%, you are probably looking at repricing all its assets and again repricing all its bond borrowing programs as well, जे लोचिता वाना क्यान जे एक एक स्कोम चें, बीजिवस तो I think the asset quality itself looks very very stable, at this point of time, even on a price to book parameter or earnings parameter, I think the stock looks pretty well, so I think let the speculations be resting at its own will, कैना क्या जे एक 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 इंडिविजिया शूपर्तमे ल्यां जेश्वान जेश्वान जेश्वान, unless something comes up constructively, I think till that point of time, I think Capital First still looks like it can deliver a very good show on the financial amount. अगें, valuation न फ्रन्ट उपर थी मार्केट चेरितने आपन पेन आउट था तो देखायो शे एनी चर्चा आपना मेरेश्पिला पन करी शुकिया शेवान, जे थीम वाइज, मार्केट ती मोमेंटम आपने एक्ट्रेक्ट करी रहे आशे, तो एने आपके विलितना जब चो, आए NBFC थीम ने जो इंडस्में पाटे जो विलितना जब चोई है? जे बरी चेटना जमे करुच था जब चींजर। जे वरितना जब चींजर। है कि जे ढ़ितन होने मारेasबर होने कुट हो रहे संवेलिझा छाह , जब चेमें ज सबाるसे जल सकींशwide पहते हम्प्सिकंपनी आहे मेरे चे सबस्तिकर सबचिकनी मां आपते। आपर बड़ा उच्छा था तस है करना इसे अीजिव पर अपर प्रेशए आउ से स्पेजिविविए तो बादनों रूपर हो निम्स राख थेपली में कर दो रहतin है लेए जुब देपथा है में जया आटो में जया बाइशन स्टथी आटिया जया। ऑन दार साइड इस पेक्टरम आ यहां काकमा या किन्वारा जिए कुन तो लिफांस जिए। मुझामुटीन टो गूटीन तो स्माश्य प्सूंपनी जहां जिए। माँ पर खास फोकुस है अगें, I think you are going to see some disruptions over the next 2-3 quarters तानका I think JVDT Asset Quality तो stress out because of the 90-day overdue window एना उपर I think higher provisioning as well as recognition of asset quality will probably eat into the numbers both in terms of means spreads but I think selective companies here are looking extremely, extremely attractive and the third segment also becomes rural financing firms तो I think JVDT ते budget नो focus रहस है again specifically on rural schemes doubling of farm income क्यानका I think there can be a significant accretion to a lot of these rural financing in BFCs जामा एधीपन पोटेंशल चे मारे सवें where valuations have not become stretched so I think these 3 broad sub-segments in BFCs I think selective stock picking is a key but I think all these stocks within these 3 sub-segments can do well because of the government push क्यानका समय पर्शे रचाले वानो को लिस्कोजर मेरेशिश जापने गड़िए पृता भीडिटीजर शेख दिनर पृता लिए पृतानी लिए जापसिबल ते पॉसिबल आपटानी क्यापिश है and we might be holding these stocks and we have our clients on our clients भीए आपने फिरुपनी क्यारा प्रशे एपने ये नानोक्रो विराम और विराम बाद आपे साथे मार्केट पर चर्चा माजोरा से चॉइस ब्लोकी ना कुनार करा है